श्री शिवाई नमस्तु ध्यम् क्या घर में जो शिविलिंग रखते हैं उस पर सर्प होना जरूरी है क्या? बहुत सुन्दर संबाद जरा ध्यान रखियेगा इस संबाद को अपने जीवन में उतारियेगा कि मंदिर में जैसे शिविलिंग के उपर सर्प होता है तो क्या घर में जो शिविलिंग होता है उस पर सर्प रखना जरूरी होता है अगर आपके शिविलिंग के उपर सर्प है आप रखो मना नहीं है चांदी का सर्प है चांदी का रखो तांबेका हो तांबेका, पितलका हो पितलका, यह आपकी मर्जी है, आप उस सर्प को रख सकते हो, तानपुरे चाली हो, उस सर्प को रख सकते हो, मना नहीं है, हम यह नहीं कहेंगे कि तुम उसको निकालो और निकाल कर कहीं भी सर्जन करिया ह। या निकाल कर कहीं छोडिया ह अगरे, मारत हम उसका नहीं कहिए, हमारा तो केवल इतना कहना है, कि घर में, अगर मंदिर में, घर के पूजन इस्थाल में, शंकर जीके शिविलिंग पर अगर सर्प रखा है, तो बहुत अच्छा है, और अगर आपके मन में आए कि हमें अलग सेंध, हमारे यह नहीं हैं, त पर घर के शिविलिंग पर अगर सर्फ नहीं है तो अलग से बनवा कर रखने की जरुवत नहीं है शिविलिंग में पहले से सर्फ होता है ये शुमहापुरान की कथा में ये कारकोटक की कथा में इसपश्ट किया गया एक हजार सर्फ माता कद्रू के पुत्र हैं एक हजार शिविलिंग से जाकर को लगान संकर के शिविलिंग से जाकर लग गया और भगवान की भक्ती मिंखी अलुबी अचय कारकोटक कारकर बशिव सु झारकेया नेख्रति 좀 डूसरा सय्ञाय की अ शरी श्रिवाई्यार नमस्तु प्यंह